दिन oil india के अंदर ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिला है और साथ ही साथ गाइस ये ज़बरदस्त तेज़ी के वजह से एक बहुत बड़ा मल्टी ईयर ब्रेकआउट पैटर्न हमको टेक्निकल एनालिसिस के अंदर दिख रहा है। और साथ ही साथ गाइस oil india के अंदर बहुत सारा ब्रोकरेज हाउस से बहुत बड़ा बड़ा टारगेट निकल के आ रहा है। तो क्या कुछ टारगेट निकल के आ रहा है हमारे द्वारा, क्या कुछ टारगेट निकल के आ सकता है टेक्निकल एनालिसिस के अंदर, सारा कुछ आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक एक भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। सो गाइस सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि बहुत बड़ा ब्रोकरेज हाउस यानी कि प्रभुदास लीलाधर ने बहुत बड़ा टारगेट दिखा दिया है एवं प्रभुदास लीलाधर के टारगेट जो निकल के आ रहा है वो लगभग 344 रुपीस का टारगेट निकल के आ रहा है और इसी टारगेट का पीछे बहुत सारा की हाईलाइट और रीज़न भी है। उनके मुताबिक ऑयल एंड गैस प्रोडक्शन अभी इंक्रीज करने वाला है 30 and 70% respectively post completion of major project in Assam, यानी कि आसाम प्रोजेक्ट कंप्लीट होने पर भी ये 30 टू 70% धीरे धीरे करके इंक्रीज होगा। और साथ ही साथ guys N R L refinery expansion अभी 9 मेट्रिक टन पर एनम हो जाएगा। अभी करंट 3 मेट्रिक टन पर एनम से 9 मेट्रिक टन यानी कि लगभग 300% का ग्रोथ देखने को मिलेगा लगभग फाइनेंशियल ईयर 2025 के अंदर। और साथ ही साथ गाइस एक और बहुत बड़ा रीजन जो, रीजन जो है वो है नो imposition of windfall taxes, यानी कि अभी विंडफॉल टैक्सेस नहीं लगाएगा, नहीं लगेगा oil india के ऊपर after 2 year of depressed profit. और साथ ही साथ गाइस क्योंकि विंडफॉल टैक्स नहीं लगेगा इसके लिए और भी ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी में भी फर्क पड़ेगा। और साथ ही साथ गाइस अभी, अ, no price cap on gas prices and also O I N L, oil India as well and placed a benefit from rising oil and gas prices from, uh, high G R M and also F Y twenty five के अंदर ईबीटा भी इंक्रीज हो सकता है लगभग 210 बिलियन रुपीस के अंदर। तो बहुत सारा ग्रोथ का इन, अ, प्रोस्पेक्टिव है, उसके वजह से अभी 344 रुपीस का टारगेट दिया है। और साथ ही साथ गाइस इमके ग्लोबल फाइनेंशियल रिपोर्ट के मुताबिक भी 300 से ऊपर ही टारगेट मिला है, लगभग 305 रुपीस का टारगेट मिला है। अभी हम लोग सीधा चले जाते हैं अभी, अ, टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर और, अ, अगर आपको दिखाएगा, अ, अ, अभी हम लोग, अ, वीकली चार्ट पैटर्न में है और वीकली चार्ट पैटर्न में बहुत बढ़िया एक ब्रेकआउट का पैटर्न हमको दिख रहा है, जिसमें कि गाइस ये वाला जो, हम, अ, जो, अ, रेजिस्टेंस था जो कि था 253 रुपीस के आसपास, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर पा रहा था।
oil india stock. मगर आज के दिन बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम के साथ आज के दिन बहुत बड़ा ब्रेकआउट दिखा दिया है। अगर हम लोग का वीकली से डेली कैंडलस्टिक टाइम पैटर्न पे अगर हम लोग आ जाए तो आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा कि बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ मल्टी ईयर ब्रेकआउट देखने को मिला है। अगर हम लोग डेली कैंडलस्टिक पे देखें तो बहुत बढ़िया एक ब्रेकआउट तो हमको दिख ही रहा है और साथ ही साथ गाइस ये स्टॉक अभी अपना 20 डेमा 50 एंड आल्सो 100 एंड 200 डेमा के ऊपर ही कामकाज कर रहा है। आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा कि यहाँ पे पिछले दिन रेड कैंडल दिखा था, मगर आज के दिन सोमवार के दिन बहुत बड़ा ब्रेकआउट दिखा दिया है। और आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा जो ये वाला जो ब्लू लाइन है लगभग 260 रुपीज़ के आसपास ये ब्लू बड़ा लाइन बहुत ही ज़्यादा एक रेजिस्टेंस लेवल था, मगर उस रेजिस्टेंस लेवल को क्रॉस करके बहुत ही ऊपर चला गया है। मगर फिर भी दूसरा जो रेजिस्टेंस लेवल आ रहा है वो लगभग लगभग गाइस 280 रुपीज़ के आसपास, और आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा इसी लेवल से इसी लेवल के ऊपर चला गया, मगर फिर से बहुत बड़ा एक डाउन साइड मोमेंटम आया और साथ ही साथ बहुत बढ़िया एक वीक बन गया। अगर हम लोग देखिए टारगेट क्या कुछ निकल के आ सकता है तो टारगेट लेवल हमारे द्वारा जो भी टारगेट निकल के आ रहा है वो लगभग लगभग गाइस 324 रुपीज़ के आसपास निकल के आ रहा है। अगर हम लोग वीकली चार्ट पैटर्न में आ जाए तो आपको क्लियर ये टारगेट बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। ये जो 324 वाला रुपीज़ है ये बहुत ही बड़ा मल्टी ईयर ब्रेकआउट का सिंबल हमको दिख रहा है। लगभग 2010 के अंदर ये इस लेवल तक आ गया था। आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा 2010 20 सितंबर के अंदर इस लेवल पे आया, फिर से 2014 के अंदर इस लेवल पे आया है। और साथ ही साथ गाइस अभी oil india stock अपना लाइफ टाइम हाई के बहुत ही ज़्यादा करीब पहुंच भी सकता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो पसंद आता है तो आप ज़रूर हमारा वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा।